अल्पसंख्यक समाज का कैसी उन्होंने वाट लगाई। ये मैं Nawab Malik जैसा भोगस और हल्के आदमी नहीं हूँ। उन्होंने शुरुआत की है, पिक्चर एंड मैं करूँगा।
नमस्कार, तुमचं स्वागत आहे DRV NEWS मराठीमध्ये. मी गुणवंत दांगट. आज, अ, महाराष्ट्राचे अल्पसंख्याक मंत्री Nawab Malik यांनी, अ, हाजी अराफत शेख आणि भाजप यांना कोंडीत पकडण्याचा प्रयत्न केलेला आहे. अ, एक, अ, नकली नोटांचं रॅकेट हे भाजपाच्या माध्यमातून चालतं, अ, असा आरोप केलेला आहे, अ, हाजी अराफत शेख आणि त्यांच्या भावावरती. सर, काय सांगाल, अ, क्या कहोगे इसके बारे में?
देखिए क्या है, Nawab Malik जी की थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है। मैं उनके परिवार वालों से कहूँगा कि शायद उनका मानसिक संतुलन ठीक नहीं, अपनी अच्छी कोई डॉक्टर के पास उनका इलाज कराए। ये मेरी एक फु-, फ्री और मुफ्त में सलाह रहेंगी उनको। और रही बात जिस तरीके से उन्होंने कहा, उनको अपना होमवर्क कंप्लीट करना चाहिए। हवे में कुछ गोलियां नहीं चलानी चाहिए। वो हवे में गोली और बम चलाते हैं। मैं संघर्ष करने वाला लीडर हूँ। भारतीय विद्यार्थी संगठन से रास्ते के ऊपर आंदोलन के माध्यम से हाजी अराफत शेख को पहचाना जाता, रिक्शा वाला, टैक्सी वाला, टेम्पो वाला, यूनियन क्षेत्र में मैंने काम किया हूँ। ये मेरा पहचान रही है। रोज़ उनके ज़रा मैं आज बम ये डाल रहा हूँ, आज बम वो डाल रहा हूँ। मैं बम वाले नहीं, हम तो पत्थर वाले कार्यकर्ता है। जब संगठना के लिए बात हुई, रिक्शा चालकों के लिए कहूँगी, महाराष्ट्र के भूमिपुत्रों के लिए बात हुई, तो हाजी अराफत शेख ने जब जब पत्थर उठाया और उसमें लोगों को न्याय दिलाने का काम किया। उसने आज एक आरोप किया मेरे छोटे भाई पे कि इस तरीके से, अ, जो हुआ और उसके अंदर देवेंद्रफडणवीस जी ने उनको, उम, उस टाइम पे मदद की। सबसे पहली बात मैं उनको बताना चाहूँगा कि मैं उस वक्त के ऊपर शिवसेना का उपनेता था, शिवसेना का उपनेता बन के काम करता। मेरे नेता उस टाइम पे उद्धव जी ठाकरे थे। मेरा देवेंद्रफडणवीस जी से ऐसा कोई खास संपर्क नहीं था। तो ये सबसे पहली बात उन्होंने उनकी यहाँ एक भंपक बात समझ में आ गई। एक आरोपी आरोपी होता है, वो मेरा भाई हो या मेरा कोई भी हो या कोई भी हो, अगर उसने गलत किया है या वो गलत लोगों के साथ बैठा है या कुछ भी हुआ है, वो स्टूडेंट था, लॉ की पढ़ाई पढ़ रहा था, मैकडोनल्ड में बैठा था, वहाँ उसके ऊपर उसको आए, डीआरआई ने पकड़ा, ये सारी चीज़ें हुई। वो कांग्रेस का एक बहुत बड़ा लीडर था। कांग्रेस का लीडर इतना बड़ा लीडर, अ, था मुंबई का कि जगदीश टाइटलर जी दिल्ली से खास उसके कार्यालय का उद्घाटन करने के लिए आए, दिल्ली का बहुत बड़ा नेता। तो समझो वो उसकी पहुंच कहाँ तक थी। फिर उसके बाद वो राष्ट्रवादी उसने ज्वाइन की। आज उसका डीपी अगर देखेंगे तो उसके ऊपर Nawab Malik जी का फोटो है। उसके शादी में 3 घंटा Nawab Malik बैठते हैं।
उसके जन्मदिन के ऊपर Nawab Malik खुद पहुंचते हैं, उसके बच्चे के जन्मदिन पे केक काटने खुद Nawab Malik पहुंच जाते हैं। ये अपने आप में एक अजीब बात है। भाई मेरा और Nawab Malik एंजॉय कर रहे हैं, Nawab Malik उसके हर कार्य, मैं नहीं पहुंच पा रहा उसके कार्यक्रम में, मैं नहीं जाता, लेकिन Nawab Malik जरूर जाते हैं। तो ये अपने आप में एक सोचने वाली बात है कि ये सारी चीज़ें, उसका अभी कोर्ट के अंदर वो सारा केस चल रहा है, जो कसूरवार होगा उसको सज़ा मिलनी चाहिए। मैं Nawab Malik जैसा भोगस और हल्के आदमी नहीं हूँ। एक दामाद का गुस्सा आज एक महीने से हम देख रहे हैं कि एक दामाद का, जब दामाद को अरेस्ट किया गया, शरद पवार जी से उनके डायरेक्ट संबंध, होम मिनिस्टर खुद का, मुख्यमंत्री उनका, फिर भी रहने के बाद वो खुद मंत्री रहने के बाद अपने दामाद को छुड़ा नहीं सके। तो जो चिढ़ नज़र आ रही है वो सीधा सीधा नज़र आ रही है, वो अपने दामाद को छुड़ा नहीं पाए, इसलिए वो सबके घरों में झाँक रहे। हमारे गाँव के अंदर ऐसे जो फाटी खोल के लोग देखने वाले ना, उसमें का Nawab Malik है कि जिस जो अपना खुद का घर का झाँक के दूसरे की फाटियाँ खोल खोल के देख रहा है। तो कहीं ना कहीं मैं इसके ऊपर कल या परसों के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर Nawab Malik जब से मंत्री बने, अल्पसंख्यक समाज का कैसी उन्होंने वाट लगाई, कैसे मस्जिद मदर की मदरसे की ज़मीन बेची, कैसा मुख्यमंत्री को गुमराह किया, कौन सी कौन सी ज़मीन बोर्ड की परमिशन नहीं लेते हुए उन्होंने, अ, कैसा बेची, कैसा भाड़े पे दी, वो सारी पोल खोल उनके सामने रख-, रखूंगा। उन्होंने शुरुआत की है, पिक्चर एंड मैं करूंगा। मैं महाराष्ट्र का भूमिपुत्र हूँ, घाटी हूँ, और उनको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा कि महाराष्ट्र के घाटी मुसलमान लोग कैसे रहते। इनका जवाब उसको अच्छी तरह से बिल्कुल दूंगा और कायदे से दूंगा। और मेरी मुफ्त में उनको सलाह है कि जो अभी उन्होंने छेड़ा है तो अभी आगे इसका जवाब प्रेस बंद नहीं करना। अब, अब उनको बोलना कि प्रेस रोकना नहीं, जिस तरीके से सीरीज एक महीना लगा है, अब भागने की कोशिश की। अभी मैं संजय राउत जी का स्पीच देख रहा था, संजय राउत जी ने कहा कि Nawab Malik थोड़े बौखला गए हैं और उन्होंने इस तरीके की भाषा करनी नहीं चाहिए, पर्सनल जाना नहीं चाहिए, उनकी सफाई कर रहे थे और इसमें कुछ कहीं ना कहीं वरिष्ठ शरद पवार जी और उद्धव जी ने बोल के Nawab Malik को समझाना चाहिए, ये सब बात, बात कर रहे थे। क्यों? क्योंकि अब उनकी जो बैटिंग का जो टाइमिंग था वो ख़त्म हो गया, अब उनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं रहा, बैटिंग का टाइम अभी हमारा है, तो वो आउट नहीं होना चाहिए, उनकी टीम आउट नहीं होना चाहिए। अब सारे सवालों का जवाब उन्होंने देना चाहिए, उनकी पार्टी के लोगों ने देना चाहिए, भागना नहीं चाहिए। हम दोनों दोस्त हैं, आजू बाजू में रहते, एक दीवार आज का फ़र्क है, उनकी दीवार मेरी दीवार ऑफिस का एक है। अगर पड़ोसी है तो पड़ोसी के नाते जितने भी सवाल करूंगा उसका सब जवाब देना चाहिए। एक वरिष्ठ पत्रकार जो मुंबई का सबसे बड़ा टॉपिक, जिनकी हत्या हुई थी और उसके आरोपी भाग गए हैं, उनको भगाने में कौन मंत्री था उनको बताना पड़ेगा, उसका अंदर उनका क्या रोल था उनको बताना पड़ेगा, एयरपोर्ट से डिपोर्ट कर दिया गया उनको बताना पड़ेगा। ऐसे कई सवाल, ये एक पॉइंट है, ऐसे पंद्रह पॉइंट है।
एक महीना आप लोगों ने उनको दिया, पंद्रह दिन हाजी अराफत शेख को भी देना। और ज़रूर वो बोलते हैं मैं विलन और हीरो का रोल कर रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट उनको समझ में आएगा कि अब पिक्चर में हीरो आया है और उनको विलन बना के कौन सी दिशा में ले जाएगा, वो कहीं ना कहीं उनको समझ में आएगा। देवेंद्र जी ने अपनी एक बड़े लीडर है, उन्होंने अपनी तरीके से अपनी बात रखी। समीर वानखेडे एक अधिकारी है, उनके परिवार पे उनके घर पे आरोप हुआ, वो नहीं बोल सके। हाजी अराफत शेख से ये उम्मीद मत रखो, हाजी अराफत शेख सब बताएगा किसका बेटा किसके साथ भागा, कौन रशियन के साथ गया, किसकी बेटी कैसी किसके साथ भागी, कितने दिन भागी, सारी जितनी बातें हैं मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कल या परसों के दिन, शुक्रवार के दिन पूरा जोरदार तरीके से हमारे मलिक साहब की कहानी आपके सामने जरूर रखूंगा।
Nawab Malik ने एक आरोप भी लगाया है कि भाजपा और देवेंद्रफडणवीस के साये में जो भाजपा के कई लीडर्स हैं जो पाकिस्तान और बांग्लादेश और आईएसएस से कनेक्ट होके ये नकली नोटों का कारोबार करते थे, इस बारे में क्या कहो?
अभी वो जिन है मेरे ख्याल से, Nawab Malik जिन है, एक महाराष्ट्र में एक अच्छा जिन आया है जिसके पास सब खबरें आ जाती है, वो ज़्यादा बेहतर वो तरीके से बताएंगे, लेकिन उसके आगे का पूरा जवाब हाजी अराफत शेख बताएगा।
कल एक देवेंद्रफडणवीस जी ने Nawab Malik ने जो कुर्ला में जो एक प्रॉपर्टी है जो नाइन्टी थ्री के बम ब्लास्ट में जो आरोपी है उनसे खरीदी थी, इसके बारे में आप क्या कहो?
सब बताऊंगा, पूरी बातें इतनी घाई है आपको क्यों है, बिल्कुल सारी बातों में बता रहा हूँ। अभी अजान है, अजान का अदब है, इसलिए मैं बिल्कुल कल या परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक एक सीरीज़ वाइज सारी बातें आप लोगों के सामने रखूँगा।
धन्यवाद. हे होते भाजपचे नेते हाजी अराफत शेख, माझ्याशी खास बातचीत केली. कॅमेरामॅन एफ एस पटेलसह मी गुणवंत दांगट, DRV NEWS, Mumbai.
सपनों के शहर मुंबई में मनराज ग्रुप पेश करता है मनराज व्यू, जो शहर के बीचों बीच एक घर खरीदने का मौका दे रहा है। आपके बजट के अनुकूल शानदार वन बी एच के और 10 मंजिला टॉवर और कीमत सिर्फ 75 लाख रुपए। और यह सब उपलब्ध है Kurla Andheri road, Sakinaka metro station और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के नजदीक। मनराज व्यू में घर होना यानी आराम और सुविधा का पूरा आनंद। जल्दी करें, अनुकूल बजट में ऑफर केवल सीमित अवधि के लिए। पीएम आवास योजना और लोन सुविधा भी उपलब्ध, शर्तें लागू।